Hi everyone, कैसी लगी बेटा कल की स्टोरी? अच्छी थी? तो आज भी सुनना है। कल की स्टोरी जो हमने स्टार्ट की थी, क्या था हमारी स्टोरी का नाम? The story of bhakri, है ना ऐसा? So in today's class we are we are also complete the story, that is the story of bhakri. But उसके पहले आपको बता दूं कि इसके लिए आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है टेक्स्ट बुक का पचपन पेज नंबर। ओके, तो देखो ये टेक्स्ट बुक के पचपन पेज पर एक स्टोरी दी है जो हमने इनकम्प्लीट की थी, वो आज हमें कंप्लीट करनी है। बहुत अच्छी थी ना स्टोरी? तो चलो फिर उसका दूसरा पार्ट आज हम पढ़ लेते हैं। सो ये है हमारा लेसन, कौन सा? E V S the value of food, है ना। The value of food यानी खाने की कीमत, जो हमारा चैप्टर था कल हमारा आधा हो गया था और आज हम आधा कंप्लीट करने वाले हैं। सो let's see, ये क्या है बेटा, आप इसको गेस कर सकते हो। ये तो सबके घर में होता है, है ना। क्या है ये? ये ऑक्स है। और ये देखो क्या कर रहे हैं, मतलब उसके ये आपके उसके मुंह देख सकते हो तो देखो कुछ तो भी बांधा है, या फिर यहाँ पे एक लेडीज़ दिखाई दे रही है, उसके हाथ में कुछ तो भी है और वो ऐसे नीचे नीचे करके गिरा रही है। तो खाना जो हमारे प्लेट में आता वो एक प्रोसेस से जाता है, है ना। जैसे हम कौन कल कौन सा पढ़ा था, हार्वेस्टिंग बताया था मैंने, और आज जो है वो कौन सा है, थ्रेशिंग एंड विनोइंग। तो ये है थ्रेशिंग, जो मशीन्स का यूज़ करके या फिर बैल का यूज़ करके वगैरह यहाँ पे जो भी ग्रेन्स होते हैं वो बारीक किए जाते हैं और फिर उससे हमें ग्रेन्स के दाने मिलते हैं। और ये है विनोइंग, मतलब अगर कोई उस ग्रेन्स में अगर कचरा वगैरह हो, कुछ भी हो, तो ऐसा करने की वजह से दाने जो है वो नीचे गिरते हैं, कचरा है वो कहीं और जाके गिरता है। ये प्रोसेस आप सब लोगों ने आपके फार्म में देखी होगी, है ना, मैंने भी देखी है। तो चलो इसी से रिलेटेड हमारी स्टोरी है, तो आज हम वो कंप्लीट कर देते हैं। नाउ देखो दो बच्चे थे हमारे स्टोरी में, नाम बताओ बेटा उनके, कौन से थे? एक थी वर्षा और दूसरा था अर्जुन, है ना। तो उनकी मम्मी उन्हें बता रही थी कि फार्म में से हमारे प्लेट तक रोटी यानी चपाती कैसे आती है। तो देखो the second part of the story. So her mother said, Dada use a machine for threshing and winnowing, and in the machine threshing and winnowing are done at the same time. देखो जो वर्षा और अर्जुन के जो पापा थे वो क्या करते थे, they are using some machines. किस लिए मशीन्स यूज़ करते थे बेटा? थ्रेशिंग और दूसरा विनोइंग। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि ये थ्रेशिंग क्या है, ये विनोइंग क्या है, है ना। थ्रेशिंग मतलब एक मशीन्स रहती है, है ना, जिसके अंदर पूरे ग्रेन्स डाल के वहाँ से दाने बाहर निकल आते हैं, है ना। और विनोइंग, अगर उसमें कुछ कचरा हो, ये देखो यहाँ पे पिक्चर दिया दिया है, या अगर उसमें कुछ भी कचरा हो उसके वो दाने के छिलके वगैरह रहते तो वो सब अलग उड़ जाते हैं हवा की वजह से, तो उसको बोलते हैं विनोइंग। तो आपने ऐसा किया है क्या? मैंने तो किया है ये विनोइंग। आपने भी आपके घर में फार्म होगा तो उसमें किया होगा, है ना बेटा? तो देखो वो किसका यूज़ करते थे? मशीन्स का यूज़ करते थे। Then the grains are separated and falls into a big tide to the machine, the chaff and the other rubbish get blown off. So throwing का यूज प्रोसेस से क्या होता था? Whatever the grains so they are separated. पहले अंडरलाइन करो कि क्या सेपरेटेड होते हैं उससे। ये देखो बहुत ही ईजी है, या एक मशीन्स का यूज़ करके वगैरह है ना, वो दाने अलग किए जाते हैं और फिर वो दाने ऐसे एक इसमें लेकर ऐसा नीचे नीचे डालते हैं, फिर देखो यहाँ पे पूरे ग्रेन्स जमा होते हैं और जो भी कचरा वगैरह होता है वो बाहर। तो आप ये सभी पिक्चर्स में देख सकते हो, ऐसा करने की वजह से ये सब कचरा बाहर आ रहा है और ग्रेन्स जो है वो एक जगह क्या हो रहे हैं, जमा हो रहे हैं। ऐसा आप घर में भी अलग, जैसे हम चावल साफ कर रहे हो, गेहूं साफ कर रहे हो, उस टाइम भी ऐसे होता ना, तो ये भी किसके एग्जाम्पल्स हैं? विनोइंग के। So when there were no machines, bullocks were made to help with the threshing and winnowing. देखो अभी पहले के ज़माने में, मतलब जब आपके ग्रैंड पेरेंट्स थे तो बेटा कैसे, मतलब उस टाइम मशीन्स थी क्या? मशीन्स तो अब आई है ना, तो उस टाइम क्या यूज़ करते होंगे वो बताओ? उस टाइम हाँ ऑक्स यूज़ करते थे। And a person stands a little higher up slowly allows the thresh. मतलब वहाँ पे एक पर्सन का रहना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि अगर वो वहाँ पे खड़ा नहीं रहेगा तो हो सकता है कि वो पूरा, वो जो ऑक्स रहते हैं वो पूरा ग्रेन्स खा ले, है ना, तो इसलिए उसके ऊपर ध्यान देना पड़ता था। So the chaff is carried out, carry away by the draught and the grains falls down in a heap. The machine help to finish the work quickly, but labor and expense have to be put in any case. देखो you know threshing and winnowing बहुत ही दोनों मतलब easy है, मशीन्स के द्वारा की जा सकती है, बट उसके लिए क्या चाहिए? लेबर। मीन्स हमें हमारी मेहनत उस पर लगानी पड़ती है। पहले के ज़माने में मशीन्स नहीं थी तो ऑक्स का you use करके वगैरह थ्रेशिंग किया जाता था। अभी देखो बहुत सारे नई नई टेक्नोलॉजी की वजह से मशीन्स अवेलेबल है। हाँ, पर वो मशीन्स को ऑपरेट करने के लिए कोई तो भी चाहिए ना। आप कर सकते हो क्या वो? अभी तो आप छोटे हो, है ना, तो वो किसी का यूज़ करके वो की जा सकती है। तो देखो यहाँ पे देखो अलग अलग मशीन्स दी है। देखो बेटा ये दे सकते हो ये, या फिर ये देखो इस तरह ग्रेन्स मिलते हैं। So these all are some of the machines use for the what, Threshing and winnowing. तो अभी आप आपके पेरेंट्स से पूछो कि थ्रेशिंग की मशीन कैसे रहती है, और अगर होती है तो आपको उसे देख कर आना है। अभी नहीं जाना है, पर जब भी आपको कभी वक्त मिले तो आप उसे ज़रूर देख के आ सकते हो कि थ्रेशिंग कैसे किया जाता है और फिर विनोइंग कैसे किया जाता है। ओके, इतना समझ में आया बेटा? चलो नेक्स्ट पेज हम देख लेते हैं। आपको एक बात मुझे यहाँ पे बतानी है। अभी स्टोरी हमारी कंप्लीट नहीं हुई। आया क्या हमारे प्लेट में खाना? नहीं आया। तो एक बात आपको बतानी है दैट पहले के ज़माने में देखो मशीन्स नहीं थी, but the threshing is also done by the ox. तो उसकी इंफॉर्मेशन है कैसे ऑक्स का यूज़ करके वो लोग थ्रेशिंग करते होंगे, है ना। देखो, if a machine is not available so bullocks do the threshing, a round space is cleared in the field and a threshing floor is prepared. देखो कैसे करते थे, they can make a what round, ऐसा गोल बनाते थे। और फिर ये देखो यहाँ पे आप देख रहे हो आ, वो जो गोल बनाते थे उसमें पूरे वो ग्रेन्स भर के रख देते थे, है ना। Then a post is erected at the centre and a bullock is tied to the it. बीच में एक ऐसा एक कुछ तो भी सेंटर बनाते थे जहाँ पे ऑक्स को क्या कर सके, बांध सके। ऑक्स को बांध के रखना पड़ता क्योंकि वो खा भी सकते हैं, वो भाग भी सकते हैं ना, भागते हैं ना, इसीलिए सो, वो कहीं जा ना सके इसलिए उनको टाई मतलब बांधा जाता है। Then the bullock cart walks in the circle around the post and harvested ears are spread in the round space so that they get tumbled upon the bullock. ऐसा आपने देखा क्या बेटा? अभी आपके पेरेंट्स ऐसे करते हैं क्या, या फिर आपके सराउंडिंग में कोई ऐसे लोग हैं कि जो ऑक्स का यूज़ करके थ्रेशिंग करते हैं करते हैं क्या? तो आप उनसे इन्फॉर्मेशन लो, पूछो कि ऐसा कैसे किया जा सकता है, ठीक है। तो देखो बी पूरे चारों तरफ क्या किया, ग्रेन्स रखे, बीच में ऑक्स को टाई किया, बांध दिया, and the ox can take a circular motion, मतलब ऐसे गोल गोल घूमते हैं और फिर उनकी पैर के प्रेशर की वजह से वो उसमें से क्या निकल आते हैं, दाने निकल आते हैं। And a bigger place is prepared and more bullocks are used together. देखो एक बात आपको और ध्यान में रखनी है कि ये सब करने के लिए दो या फिर ज़्यादा ऑक्स का यूज़ किया जाता है। एक इससे होगा क्या? नहीं होगा ना, ज़्यादा लगेंगे। So maybe threshing may go on for several days for the bullocks too. This is a very heavy work. इसी तरह ये ऐसे बुलक्स का यूज़ करके क्या किया जाता है, थ्रेशिंग की जाती है। बट ये कैसा काम है बेटा? थोड़ा सा हैवी काम है, क्योंकि बैल को वहाँ पे बीच में बांधना, उनके मुंह को ऐसे बांध के रखना ताकि वो ग्रेन्स भी खाना पाए, है ना, थोड़ा सा हार्ड। इसीलिए आज क्या करते हैं, क्या करते हैं, आज मशीन्स का यूज़ करते हैं। तो जैसे देखो, the grains obtained after winnowing is filled in the sacks. जैसे मैंने विनोइंग बोला कि वो एक बड़ा सा ऐसा कुछ तो भी हाथ में ये लेके वहाँ से वो ग्रेन्स नीचे गिराते हैं और फिर ग्रेन्स का हीप एक बन जाता है और जो कचरा है वो अलग उड़ जाता है। या आप भी घर में कर सके देख सकते हैं। तो इस तरह जो भी ग्रेन्स मिलता है वो कहाँ पे जमा होता है? सैक्स में जमा किया जाता है। Proper care is taken to make sure that it will not be attack by insect and the pest such as mice and rats. देखो अभी अगर हम कोई सैक्स में आ, ये भर के रखते, ग्रेन्स भर के रखते, तो हमें केयर ले, लेनी पड़ती, क्योंकि हो सकता है कुछ इंसेक्ट क्या करे, खा भी ले। कौन से इंसेक्ट है बेटा जो खाते हैं? क्या वो मॉस्किटोज है, क्या कॉकरोच है, क्या है वो? है माइस है और जैसे रैट से। देखो घर में कभी कभी हम सैक भर के रखते हैं तो वो खा लेते हैं ना ऐसे फाड़ के, तो इसीलिए उसकी केयर लेनी पड़ती है। After putting aside some grain for the family, the remaining sack are sent to the market. देखो फार्मर्स जो होते हैं ना, वो मतलब ऐसा नहीं होता कि सभी सैक्स उनका जो भी प्रोडक्शन हुआ वो सब बेच देते हैं, उसमें से थोड़ा सा घर के लिए संभाल के रखते हैं और बाकी का they can send in the market. But when the traders there buy the grains, the farmer gets money for the crop that he grown. और इस तरह जो भी उनका प्रोडक्शन होता है, चाहे कॉटन हो, चाहे सोयाबीन हो, बाजरा हो, उससे उन्हें मार्केट से क्या मिलते हैं? पैसे मिलते हैं। So but still Arjun have a question. देखो वो मार्केट में भी बेच दिए, पैसे भी मिल गए, तो क्या भाकरी हमारे प्लेट में आ गई? नहीं, स्टोरी अभी थोड़ी सी बाकी है, चलो देखें। Now Arjun have a question but the bhakri is not ready. उसका सवाल सही था, अभी तो सिर्फ ग्रेन्स बेचे हैं, चपाती मिली है क्या? नहीं मिली है। So mother said no of course not, but the story is not finish here, है ना। स्टोरी ख़त्म हुई क्या? नहीं। तो चलो इसके बाद की स्टोरी हम देखते हैं। इसके बाद क्या हुआ? So the grain that the traders buy is sold all over the country. It is the transported by means by the truck, goods and trains. देखो अभी जो भी मार्केट्स के लोगों ने ये ग्रेन्स खरीदे, तो क्या वो जमा करके रखेंगे, क्या वो सेल करेंगे? और वो किससे ट्रांसपोर्ट करेंगे? मे बी ट्रक्स और the trains, और आप कुछ अलग भी व्हीकल्स का यूज़ कर सकते हो। So it is the turn of porters and truck drivers to put their labour transport cost is also to. देखो कि मतलब एक ग्रेन्स हमारे थाली तक आने के लिए कितना बड़ा प्रोसेस करना पड़ता है ना। मतलब जो भी ग्रेन्स भेजने होते हैं उसके लिए ट्रक ड्राइवर्स लगते हैं, लेबर्स लगते हैं और उनको अलग से पैसे देने पड़ते हैं। और हम इतने अच्छे फूड को क्या करते हैं बेटा, वेस्ट करते हैं। So that is very bad. Now the sacks of a grain reach the provision stores. इस तरह वो अलग अलग दुकान चले गए। Then people buy the grain, लोगों ने उन्हें खरीद भी लिए। They sort off any stone or rubbish to clean the grain and they get it to milled in the flour. देखो वन बाय वन सब प्रोसेस है कि लोगों ने दुकान से खरीदे, then they can clean it, उसको साफ किए, उसके बाद उन्होंने उसका फ्लेवर मतलब आटा बनाया। After that while cooking the flour is kneaded into lumps, वो आटे को भिगाते हैं, अच्छी तरह मुलायम बनाते हैं। And then the lumps are the flattened into the bhakri and roasted. उसके बाद वो भिगोया हुआ आटा चपाती या फिर भाकरी बना के उसको रोस्टेड किया जाता है। And thus in this way we can get a bhakri, right? In this way the bhakri is appears in the Varsha's and Arjun's plate. देखो है ना बड़ी प्रोसेस, आपको तो पता ही नहीं था कि इतनी मेहनत करने के बाद खाना आपके प्लेट में आता है। So now would it be right to waste food? चलो ये क्वेश्चन तो मेरा आपके लिए भी है। अभी आपको उसका मतलब मीनिंग समझ में आ गया, इम्पोर्टेंस समझ में आ गया, तो क्या आप अभी ऐसे फूड को वेस्ट करोगे? नहीं करोगे, है ना, क्योंकि उसको कितनी सारी मेहनत लगती है। So lots of efforts we get a lot, we get it from the lots of efforts. बहुत सारे मेहनत करने के बाद हमें खाना मिलता है जो हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो देखो एक और एक कंसेप्ट है our food stuff. हमारा जो खाना है वो अलग अलग फूड स्टफ इंग्रेडिएंट से बनता है। तो वो कौन सा कौन सा है? जैसे कि we get fish from the water, है ना, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। तो फिश कहाँ पे रहती है? वाटर में रहती है और हमें मिलती है। But fisherman work hard to catch them, है ना। फिशरमैन को कितनी मेहनत करनी पड़ती है। वो मछली है जिसे कोई हाथ लगाए और वो मिल जाती क्या? नहीं, उनको बहुत मेहनत करनी पड़ती है तब जाके वो पकड़ में आती है। Then the people who gather and sell the fruits like amla, jamun, karwand, Bore which grow in the forest. So some people have vegetable farms, like uh, some people have uh, orchards for growing fruits crop, some people keep poultry, some rear animals for milk and meat. देखो जो लोग हैं ना ये फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के फार्म लगाते हैं, उनको भी कितनी सारी मेहनत करनी पड़ती है, उनके प्लांट्स लगाने पड़ते हैं, उनकी केयर लगानी पड़ती है, केयर करनी पड़ती है, और उसके बाद वो हम फ्रूट मार्केट से हमारे घर में आते हैं, और अगर ख़राब हो जाए तो हम फेंक देते हैं, इसीलिए उन्हें जल्दी से खा लेना चाहिए। और नेक्स्ट है, all these people put a lot of work in their own occupation. देखो ऑक्यूपेशन किसी का भी हो पर उसके लिए मेहनत तो करनी पड़ती है ना। जैसे आपके पेरेंट्स करते हैं तो वैसे ही आपको स्टडी के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। पढ़ाई नहीं करोगे तो आगे कैसे जाओगे, है ना बेटा, इसीलिए स्टडी किया करो। So we get a variety of food stuff as a result of their efforts. The efforts and the labour of many other people are also required for storing, transporting, marketing as well as preparing the various dishes we eat. हमारी एक प्लेट तक खाना आने के लिए कितने सारे लोगों की मेहनत रहती है। उसको स्टोर करना, अगर फ्रूट लाए हो तो उसको बॉक्सेस में अच्छे से रखना, स्टोर करना भी काम है। उसको ट्रांसपोर्ट करना, अंडरलाइन करके रखो, उसको एक जगह से दूसरी जगह भेजना, फिर उसको मार्केटिंग करना, उसको बेचना, इतनी सारी मेहनत के बाद फिर वो चीज़ हम घर में लाते हैं। So therefore it is necessary all of us to take care of the food is not wasted. इसीलिए हमें केयर लेनी है। कौन सी केयर? कि कोई भी फूड अगर हमारे घर में आ रहा हो, पक रहा हो, तो हमें उसे वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो बताओ बेटा, वेस्ट करोगे क्या? फ्रूट्स फेंक दोगे क्या? वेजिटेबल्स खाओगे ना? हाँ, जितना आपको चाहिए उतना ही खाना प्लेट में लेना चाहिए। और यही तो हमारे चैप्टर का मॉरल था कि हमें फूड के वैल्यू समझ में आए। तो अभी आपके समझ में आ गई? ओके, तो देखो चैप्टर तो ख़त्म हो गया। एक्सरसाइज दी है, बहुत ही छोटी सी, इजी है। व्हाट्स the solution है, फाइंड आउट करना है आपको। और उसके बाद है आंसर इन ब्रीफ क्वेश्चन है एंड मैच the following से। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो, बट कंपलसरी आपको ये सभी एक्सरसाइज सॉल्व करनी है। तो इस तरह हमारे ले, कितने लेसन्स हो गए बेटा? एट चैप्टर्स हमारे कंप्लीट हो गए हैं। And in the next class we will meet in the next chapter. So do your works and bye everyone.